Hello friend, welcome back to my YouTube channel Khushboo's kitchen. Friends, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ मटर पनीर की सब्ज़ी। मटर पनीर की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 250 ग्राम पनीर, चार से पाँच चम्मच मलाई, एक कटोरी मटर, दो से तीन टमाटर, दो प्याज, एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो से तीन लहसुन की कलियाँ, थोड़ा धनिया पत्ती। फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पर हम प्याज और टमाटर को मिक्सर जार की सहायता से पीस लेंगे और उसके साथ साथ अदरक और लहसुन को भी पीस लेंगे। फ्रेंड्स, मटर पनीर बहुत ही तरीक़ों से बनाया जाता है और आप जितने भी तरीके से इसे बनाएंगे खाने में बहुत ही डिलीशियस लगता है। मटर का जो कॉम्बिनेशन है पनीर के साथ वो बहुत ही डिलीशियस है। तो फ्रेंड्स, आप एक बार इस तरीके से बनाइए, बहुत पसंद आएगा आपको। और ये एकदम बनाने में आसान है, खाने में उतना ही टेस्टी लगेगा। तो फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए हमें कुछ बेसिक मसाले भी चाहिए होंगे, जिसमें लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, पाव भाजी मसाला, जीरा, हींग, कसूरी मेथी, तेज़ पत्ता और दालचीनी। सबसे पहले एक कढ़ाई को गैस पर रख देंगे मीडियम फ्लेम पर। उसमें दो से तीन चम्मच तेल डाल देंगे। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे हम। जब हमारा तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा फिर हम इसमें तेज़ पत्ता और दालचीनी डाल देंगे। इसके बाद हम आधा चम्मच जीरा और एक चौथाई चम्मच हींग डाल देंगे। अब हम इसमें प्याज डाल देंगे जो हमने पीस कर रखा था। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे। अच्छे से चलाते रहेंगे। अब हम टमाटर डाल देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर टमाटर के साथ साथ मैंने चार से पाँच काजू को भी पीस लिया था। काजू डालने से सब्ज़ी का टेक्सचर क्रीमी हो जाता है और खाने में बहुत ही डिलीशियस लगता है। इसको अच्छे से चलाते रहेंगे। अब हम इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे। इसके बाद हम आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच पाव भाजी मसाला, सभी मसालों को एक साथ डाल देंगे और अच्छे से चला लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें मसाले को लगातार चलाते रहना है।
इसके बाद हम अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और उसको भी सभी मसाले के साथ अच्छे से भून लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे, लगातार चलाते रहेंगे। इसके बाद हम आधा चम्मच बटर डाल देंगे। बटर डालने से सब्ज़ी का टेस्ट और इन्हेंस हो जाता है। इसके बाद हम चार से पाँच चम्मच मलाई भी डाल देंगे। मलाई डालने के बाद इसको अच्छे से मिला लेंगे। इसको लगातार चलाते रहेंगे। फ्रेंड्स, मसाले को जितना ज़्यादा भूनेंगे सब्ज़ी का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा, इसीलिए आप ध्यान रखें मसाले को अच्छे से भूनते भून लें। अब हम इसके बाद एक कटोरी मटर डाल देंगे। मटर को हमने पहले ही बॉईल कर लिया था और उसको अच्छे से मिला लेंगे। मटर डालने के बाद पाँच से दस मिनट इसको मसाले के साथ पकाएंगे। अब हम इसमें पनीर डाल देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने कच्चा पनीर ही यूज़ किया है, आप चाहें तो पनीर को फ्राई भी कर सकते हैं। अब हम इसमें एक कटोरी पानी डाल देंगे। पानी आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जैसा आपको रखना हो, और इसको अच्छे से मिला लेंगे। पानी डालने के बाद इसको पाँच से दस मिनट अच्छे से पकाएंगे। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और अच्छे से चला लेंगे। फ्रेंड्स, सब्जी के टेस्ट को बैलेंस करने के लिए यहाँ पर मैंने एक चौथाई चम्मच चीनी को भी डाला है, जिससे अच्छे से सब्जी का अच्छा टेस्ट आएगा। सो फ्रेंड्स, हमारी मटर पनीर की सब्ज़ी रेडी है सर्व करने के लिए। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.